Okay, so, नुग स्टार्ट करते हैं, रिवीजन लेक्शन फोर है, मोशन इन वन डामेंशन का, लास्ट ख्लास मा अपनलोग क्या पढ़े थे, पढ़े थे, उनिफर्मली अक्सिलरेटेड अपनलोग पढ़े थे, पढ़े थे किनी याद है, याद है कि सब बुड़ गया, याद है कि नहीं लाज्ट ग्लास यह सो मोशन इन वन दैमेंशन मोशन इन वन डामेंशन का यूनिफरमली एक्सेलरेटर मोशन उसमें पड़े ते एक्क्वेशन शॉम जिसमें आप देख रहे हो यू आपका इनिश्टर वलसिटी था वी आपका फाइनल वलसिटी था एस मेरा अब हम पढ़ने वाले हैं अब हम पढ़ने वाले हैं सबसे पहले रेलेटिव वैलसिटी पहले तो कोई बताएगा मेरे को रेलेटिव वैलसिटी क्या होती है वह वैलसिटी जो हमारे रेलेटिव से कनेक्टेड होती है उस वैलसिटी को हम रेलेटिव वैलसिटी बहुते हैं ऐसा है गया है , ऐसा आयग्या ? ऐसा नहीं होता , जांओचनी में एक्षूली में होती है ? इसी अब्जीक्ट की क्या वेलिえて यह डिपेंड करता है आप कहा से देख रहे हो उस ? कहा सेुसक्वाब्जीक्ट को देख रहे हो ? यह डिपेंड उस पॉइंट पर करता है जैसे एक एक्जांपल बताओं मैं कि आप तो बस बस टॉप पर वेट कर रहे हैं बस आपको सामने से आती भी दिख रही है सामने से आ दो कि जो गारी सामने से जा रही यह मौनों वह कोई और गारी यह है बस टॉप बैठ कर रहे हो एकलिद को और अक्रम निसलाद वह कि से ऑ Mussi तो उन लेडिज को आप किसमें दिख रहे होंगे तो पर रेस्ट पर हो ग्राउंड की रेस्पेक्ट में और वो बोशन में है ग्राउंड की रेस्पेक्ट में में लेकिन अगर आप एक दूसरे के respect में देखो हुए तो आपको वो motion में लगेगी और उसको वाप motion में लगेगी तो यह सारी चीजें एक दूसरे से relate होती है जरा हम देखते हैं देखो जैसे अगर मैं बोलू हूँ कि A की distance मेरी B से क्या है क्या है मेरी XBA distance of B with respect to A यहां से लेके यहां तक की distance क्या है XBA यानि की distance of B with respect to A इसके respect में इसकी acceleration velocity constant है इसका मतलब क्या होगा acceleration मेरा जीर होगा हम बाद में देखने क्या है इस C कार की distance with respect to car V क्या है मेरा XCB distance of car C with respect to B आरिये बास्वाज में अगर मेरे को distance of car C with respect to A चाहिए तो क्या होगा distance of car C with respect to A तो क्या यह distance होगी पूरी होगी कि नहीं होगी तो यह distance कितनी होगी क्या XBA plus XCB हो सकती है तो XC equal to XBA plus XCB होगा के नहीं होगा पता हो यह सूँ यह सूँ ठीक है अब मैं पता है कि मेरा D X over DT क्या होता है velocity होता है के नहीं होता है यह कोई दिकत यहां तक किसी हो तो मैं इसको differentiate कर रहा हूं with respect to time तो देखो XC by A C slash A मतलब होता है distance of C with respect to A को में differentiate करूँगा तो मेरी आएगी velocity of C with respect to A similarly इसको differentiate करूँगा तो आएगी velocity of B with respect to A इसको डिफ्रेंशीट करना तो आएगी वेलसिटी ऑफ सी बिस्पेक्ट टू बी सिंपल डिफ्रेंशीयेशन किया और हमारा कनवर्ड हो गया कोई दिक्कत यहां था एक्वेशन टू तक को दिक्कत किसी को तो हमने इक्वेशन टू को अगें डिफ्रेंशीयेट किया एक और बार डिफ्रेंशीयेट किया एक्वेशन टू को बिद रेस्पेक्ट टू टाइम तो हमने देखा कि अच्छा जो एक्सेलरेशन होता को क्या होता है हमने इसको डिफ्रेंशियेट किया तो मेरा एक्सेलरेशन आगया इसमें दे रखा है कि कार बी जो है कॉंस्टेंट वैलसिटी है तो कार बी यानि कि भी विद रेस्पेक्ट वे क्या हो जाएगा जीरो हो जाएगा तो मारे क्या बचेगा सी बिद रेस्पेक्ट वे इक्कॉल टू ए एक्सेलेशन ऑफ सी बिद रेस्पेक्ट वे यह बच रहा है पर रिलेटिव वैलसिटी में हम लिखते काई से अच्छली कर्विजन यहां पर आए जैसे मेरी कार यह इदर मूब कर रही है खेंगे घ्रो कारइज खेंब रेस्पेक्ट वे इक की कार फिद लिस टी आप की लेलसिटी आफ गारकि अचलिर नियस्टी बंट रिसमेलेशन वैसंट कार्वाय यह मेरा फॉर्म्मुलाबं कारफ और कि आ इस टो भी 거죠 कुछ tactical सेनारियों देखने वाहिए इसमें आपको रेस्पॉंस करना पड़ेगा तो माना कि मैं अब आप लोग एक ट्रेन में बाइट हुए कि यह ट्रेन है यह सीट है कि यह सीट है और यहां प्याप का वाश्वियू कि नियुक्त के यहां यहां पर अफकर एकजड़ केट है माना कि इसमें दो दो तीन वच्चे वैटियुए है चलो तीन वच्ची ले ले लेते हैं हुम प्रीति तानिया एंड रीया स्वातिओ श्वाति यहां बयुआ भी है we यहां पहर रिया यहों मुस्कराते हुए रिया के दाथ देख रहे हैं बाहर और रिया घड़ी विए हाँ कि यह रिया के हैर स्टाइल है कि मैं कुम यह ड्राइंग क्या दाखती नहीं है यह कौन है रिया रिया चंदेली कि यह ध्यां से डिखेगा कि सबसे पहले एक बात हो ट्रेन इस क को या तांचा या प्रीति को तीनों को देखा हो गा तो लिया को इंदिनों की सबके न बीटा पर सेकंट सब्करते हैं टानिया या श्वाती या प्रीटी मैं तीनों को अगर पूछ उप पूछ उँ उनको रिया की स्विड का देख रही होगी कि यहां से स्वाथी ने क्या किया स्वाथी बोली इस वाश्रूम जाना चाहते हूं तो स्वाथी यहां उठी ने इस डिरेक्शन चलना सुरू कर दिया स्वाथी की वेरसिटी क्या दिखेगी तू मीटर्पॉज़ पर देक्शन चलना से वेलोसिटी और लगाएउड को स्वाथी वेरसिटी खक्या दिखेगी अभी प्रीटी को क्या हुआ प्रीटी का स्टॉपिस आने वाला है तो प्रीटी ने कहा है मैंना गेट पर जाके घड़ी हो जाती है तो प्रीटी इस डारेक्शन में चलना सुरू कर लिया माद लो फाइड मीटर पर सेकेंट से तो मैं पूछ रहा हूं कि वेलो सिटी ओफ प्रीटी विद रेस्पेक्ट टू रिया क्या होगी वेलो सिटी ओफ प्रीटी विद रेस्पेक्ट टू रिया कितने होगी विद रेस्पेक्ट टू तान्या कितने होगी फाइड मीटर पर सेकेंट पाइड मीटर पर सेकेंट अच्छा एक और कोशन कि वेलो सिटी ओफ स्वाती बिद रेस्पेक्ट टू प्रिया क्या हो जिस टाइम पर स्वाती इधर मूप कर रही है तो स्वाती देखेगी प्रिया को तो क्या इस्पिट दिखाई देखनी स्वाती को सोचो सोचो यहां प्राके फास गए वताओ क्या दिखेगी बाकी सारे हमज़र अपने करेक्ट कितने त्री कितने लोग कह रहे हैं वह माइनिस त्री लिए डारेक्शन की बात बात किए पहले मेगनीटुड बता वें थी लिए प्रिया प्रीति रिया प्रीति अंशिका अचा जया सैवन मीटा पर चेकिन कितने लोग कहाँ थे थे जाए त्रेवन रिया चंदेल 7 के साथ है आप देखो जा रहा है और फाइब से बाहर कोई भी नहीं तो प्रेंग की वेलसिटी तो मैंटर ही नहीं करती कि अब देखो तू से इधर जा रहा है और फाइब से यह पीछे जा रहा है दोनों की वेलसिटी अपोजिट डियरेक्शन अगर आप रिलेटिव फॉर्मूला लगाओगे क्या करोगे वेलसिटी आफ जैसे वेलसिटी आफ स्वाथी माइनस वेलसिटी आफ प्रींती अब देखो इसको अगर आप पॉजिटिव ले रहो तो इसको नेगिटिव लोगे सब्सक्राइब करेगी यह क्या है रिए कि वेलसिटी मैटर नहीं करेगी तो आइटेंक आपको रिलेटिव वेलसिटी का रिया ने हस्के सब कुछ समझा दिया होगा सबको इससे थोड़ा सा आइडिया लग गया होगा कि कैसे डिबेंड कर थी एक दूसरे कि पॉइंट ऑफ व्यूप है कि आप देख कहां से रहे इस पर बहुत ज़़ा टेपेंड करती है अब आगे बढ़ते हैं अब आप फ्री फॉन पर बार बदाओ मेरे को मैंने आपको एक अंकर दिया चोटा सा पक्तर दिया और एक बड़ा वाला इंटा दिया कौन चत से दोनों को फेंकू कौन पही ले गिरेगा जमीन पर चोटा व बढ़ा पाइले कितने लोग गयते हैं अध्यक्त क्या पूछा पी अधि मैं यह बुल्ला हूँ एक मैंने इत्ता बड़ा चोटा वाला पत्तर लिया इंटा लिया और एक बड़ा बढ़ा पूरा फुल फुल इटा लिया दोनों को छत से छोड़ गया एक साथ कौन पहीले जबीन पर पहुंचेगा बड़ा बढ़ा बढ़ा बहले पहुंचेगा अ कैसे बोल रहा देखो ग्रैविटेशन पढ़ा आएगा आपने उसमें ग्रैविटेशन जी का फॉर्वर क्या होता था जी कैपिटल एम डिबाड़ेड वाई आर का यही होता था तो आप देखो के यह जी आपका ग्रैविटेशनल कांस्टेंट कांस्टेंट होता था एम मास ऑफ दर पार आर वी कांस्टेंट होता था तो मेरा जी तो सब इसे दोनों को एक साथ चोड़ोगे तो इट सीडी जाए कि पेपर ऐसे लहराते हुए जाएगा कि उस्तुन मैं हरे एक ऑब्जेक्ट पर ग्रैविटेशनल . रगेगा अगर आयरणा हो प्रुष्ट सैंट होता था कि पंक या फिर पेपर है ज़ा तोब तोनु साथ गिर रहे है तो एर है तो एर इस पंक के ऊपर थोड़ा सा फूरस लगा रहे हैँ नीचे की साड़ से इसे लिए बंक लिए गिर रहा है कि आरी वास तमझ में अब हम आता है motion under gravity के कुछ फॉर्मूला मोशन अंडर ग्रैविटी में अभी थोड़ा सा अपन लोग फास्ट चलेंगे क्योंकि रिवीजन है अलांके बट जो में कंसेप्ट था वह हमें पढ़ लिया अच्छे से अब हम थोड़ा सा फास्ट चलें देखो साइन कंवेंशन देखते हैं सबसे पहले साइन कंवेंशन में एक चीज़ आद रखनी है कि अगर मैं ग्राउंड लैवल से देख रहा हूं ग्राउंड लैवल से जो मेरा बेसिक माना है वहाँ से अगर मैं ऊपर जाओंगा तो सबको पॉजिटिव लोगा और नीचे टेक्वेशन वही रहेंगी जैंरल उक्रेशन होती दिए प्लस एकल वी को टू यो प्लस जीए ओपर यहां पर सब्सकेंद्ज ब्लस यहीं पर ना चाहते हो जाते हो तो बस इचे जोगा वस के अलावा कुछ भी चेंज नहीं होने वालगा अब लो चंका है अब जैस्ट इस कोशन करो इस कोशन को पहले यह वाला वोशन करो पहले इस कोशन को बाद मुदरीगा पहले यह वाला वोशन करो झाला वोशन करो झाला वोशन कर दो नहते हैं झाल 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 है किसी कांसर झाल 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 गराईविकांजर झाल मैं कर वालता हुश्कुचर लुए कोश्चन देखो यहां से टॉप से यहां से टॉप से किसी बॉल को फेंका गया है फेंका गया है और कितनी हाइट है यह वाली 60 मीटर एक बात बतो यहां से 60 मीटर नीचे की तरफ है नीचे की तरफ 60 मीटर इसका मतलब ऐसे क्या होगा माइनस के 60 मीटर होगा कि नीचे की तरफ है ना हमने इसको बेसिक माल लिए यहां से नीचे तरफ है और उपर की तरफ स्पीड कितनी है 20 मीटर पर से यानिकि यू कितना होगा आपका 20 मीटर पर से पूंशा गया आपको फाइंड दा लेंडिंग इस्पीड लेंडिंग स्पीड मतलब यह जब लॉट के आ रहा होगा तो यहां पर जब कूदेगा तो किस वेला से जब कूदेगा तो एक केशन कौन सी लगाऊं वी स्काइर रिए एकल टू यू स्कायर ब्लस टू ए एस घू है यू स्काहिर हमें लिए रख वंटी्टका प्लस टू इन्टू एक इतना ओर को माइनस के टैन माइनस के 10 यानिकी जी है ना जी लेलो कि एस कितना है माइनस के 60 ठीक अभी तो अब देखोंगी वी स्कायर एक्वर्टू यू कितना है ट्वंटी का 400 प्लस देखो माइनस के 60 इंटू माइनस के 10 इसको एक बार दो माइनस के 60 माइनस के 6 इंटू 2 इसलंटी रहे लो माइनस के 20 इंटू 660 कितना आगा में 12 प्लस्की ट्वेल वंटतेड आएगा कि नहीं आएगा तो देको वी इसकायर इकल जो तो चीन अंड्रेट तो वी इकल तो अंडरोड में सिक्स्टीन रेड याने की भी कोड़ी कितना 40 मीटर पर सेकेंड इस इस सिंपल एक्वेशन आप मोशन अप्लाई करने थिया और कुछ भी नहीं करना था अब ही सिंपल आपको एक्वेशन आप मोशन अप्लाई करने थिया और कुछ भी नहीं करना था क्लियर हुआ अपको येस से ओके कि देन बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रॉब्लम है ये कॉश्चन करो भी ये कॉश्चन देखो कि अस्टॉर्ण इस ड्रॉब्ड फ्रॉम अब वैलून कोई स्टॉन है यहां से ड्रॉब किया जा रहा है 5 meter per second से वैलू ने ओर लिड़ी उपर की तरफ जा रहा है 5 meter if the height of the value ने 60 meter 60 meters की height find the time after which stone hits the ground ॥र कितने time के बाद मैं stone पहुँचेगा करो भी झाल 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 इस आज़ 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 आज़ा है इस तरह एकटी मीटर है एकटी मेटर ओक रिया चंदील आंसर बताओ आप भी बीटा पूछा टाइम है ताइम है पूछा से देटिन फूर सेकेंड फूर सेकेंड ओक लोट चलो इसका इनीशेल वेलसिटी अगरे पांच से पैराशूट दौड रहा है यहां से drop करोगे तो stone के पास भी 5 meter per second velocity होगी initial और यह कितना है मेरा s s मेरा है minus 60 तो अब देखोगे यू मेरा है कितना 5 meter per second अपवर्ड है s मेरा minus के 60 और e कितना है याने कि g equal to minus के 10 meter per second मैं चाहिए क्या आरी बात समझ में कौन सा equation लगा दो s equal to ut plus half 80 square तो s मेरे को पता है minus के 60 है यू कितना है मेरा 5 into t plus half यह कितना है minus के 10 into t square आप देखोगे minus के 60 equal to 5 t minus के 5 t square तो अब 5 से पूरे पर डिबाइड कर दो और इसको इदर ले आओ कितना होगा t square minus के t minus के 12 equal to q कोई दिकत यहां तक किसी को भी आप देखो इसको हम कैसे लिख सकते हैं factorize करते हैं इसको t square minus 44 into 3 कितना होगा 12 होगा 4 में से 3 minus करेंगे क्या मेरा 12 आ जाएगा 4 में से 3 minus करेंगे 1 आ जाएगा minus के 3d plus को जाएगा plus के 3d minus के ट्वैल को जीरो यहां से टी कॉमन लो तो टी minus के 4 प्लस के 3 कॉमन लो टी minus के 4 equal to 0 तो मेरा एक factor आएगा टी minus के 4 एक आएगा जो कि पॉसिबल नहीं हो सकता तो यहां से मैं जब मैं टी minus 4 को जीरो के एक करूंगा तो मेरा टी आएगा आएगा फूर से कीड़िस इस माई टारेक्ट आउंस कोलो चंका का ये सर यह एप्रिजेए प्रीवियस यह कोईशने नीट 2,000 पती का विशन बढ़ा इसी कुशने हल्वा बश्चन है एक तॉम एक तॉम अबश्य नहीं चाहिए लोग ओश्चन को यह लोग शीजाने ना कुछ लोग को तो याद आ गया और यहां गाजर का अगया बनाए गर पर तोड़ा मांचर गया सार ने बोल दिया कि अगर कि अगया खुट हो मुष्वड़ा झाल झाल यह जाल यह जाए बादा, इस अफ्सक्राइण, बैसे भून प्सक्राइण, बॉट है एक लिएक है, प्सक्राइण को जाएण, एक ट्यूएग् अपिस्याइण, ₹ज एक रच्छाहेण, जो समय ओधुश्याद वनने प्सक्राइण, प्सक्छाइण। लो तो डाउनवर्ड विद वेलसिटी 20 मीटर पर सेकेंड ग्राउन आफ्टर ग्राउन रिचिंग टावर से किसी बॉल इस थ्रोण वर्टिकली वह वेलसिटी को टुट्वन्टी मीटर पर सेकेंड टॉप अफ़ टावर जैसे कोई टावर है इसके उपर आप खड़े हो यह ग्राउंड है आपका इसके उपर आप खड़े हुए हो आपने क्या लिए बॉल को गिराया 20 मीटर पर सेकेंड से यानि की यू आपका है कितना 20 meter per second यूँ क्या है वही मेरा 20 meter per second plus का के minus का आपको plus का ले रहा है वही से आप छलो ठीक है plus का ले लो अपको मने plus का ले निकल प्लस का ले लो 20 meter per second ठीक है वही और और क्या दे रखा है हमें वैसे अगर आप देखोगे ना हमारे science convention के इसाफ से तो minus के 20 लेना चाहिए तो कि downward को हम minus का लेते हैं लेते हैं कि नहीं यू मेरा minus का और जब टकर यहां पर आ रहा है तब भी मेरी downward वरसिटी यानिकि V को भी क्या लोगे minus का minus का 80 meter per second और हमारा जी कितना दे रखा है minus के 10 meter per second हमें पूँचा क्या है इसने height पूँचा है height मतलब h पूँचा है h वोल्ड दो या फिर s वोल्ड konside question लगाँग V square equal to U square plus 2 AS V कितना है मेरा minus के 80 का square equal to U कितना है minus के 20 का square minus 2 into 10 into S मेरे को पूँचा है तो 80 का सब्सक्राइब कितना हो जाएगा 6400 6400 6400 minus इसको जड़ा इदर लिया 400 हो जाएगा होगा कि नहीं equal to minus के 20S तो यहां से S कितना आ जाएगा S आ जाएगा यहां से क्या पजाएगा 6000 6000 divided by 20 कितना है 0 से 0 3 times 300 300 यानि कि देखो minus का 300 आएगा minus का 300 कि माइनस का क्यों आया है हमने इसको reference point माना था ना इसको reference माना था कि इसको reference माना आये तो यहां से बताया उसने minus के 300 मतलब नीचे की तरफ 300 मेटर इस minus का मतलब क्या है नीचे की तरफ तो हमारा option और यह question मैं आपको hint दिवा बस इस question करवा हुआ ने देखो चलो करवाते हैं इस question को जब मैं आप ball पोई से ठेक होगे तो यहां पर topmost point पर जाने के बार में इस ball की velocity क्या हो जाएगी तो हमें पूछा क्या है तो हमें पूछा क्या है ताइम पाईट के पूछा हैं अच्छा है अच smoking ऀ लग चालरेशन जी लग रहा है और हैं अगर मैं यहां तक यहां तक की आने में मालो की हम लगरा है तो यहां उन थे यहां तक आने मेभी राद ही लगे घाटाइमे टीख मецब भागे हेगा तो अगर में यहां से यहां तक जाने का ताइम निकाल दू उसका दो गुना करतुम कई तो चइंट का जागा थांग का करा देखो हमारा एक क्या है माइनस के 10 यू हमको दे रख थर्टी मीटर पर सेकंड और वी मिरा यहां पर जाने पर भी मिरा जीरो है तो यहां से इस टॉप मोस्ट पॉइंट तक जाने में त्री सेकंड लग रहा है तो यहां से यहां तक आने में भी थ्री सेकंड लगेगा तो हमने उसको टी ए प्लस टी ए तो मेरा टोटल टाइम अफ लैट कितना आ या सिक्स सेकेंड आ है पूलो चमका कैसे आया सिक्स सेकंड यह से चंपा की नहीं चंपा सबको अब अब हमारा आता है किसका यू आपको पता है कितना थर्टी मीटर पर सेकेंड वी आपको पता है जी आपको पता है माइनस के टेंड और टीवी पता है वैसे तो थ्री सेकंड कौन साइक्विशन कोई भी लगा दो क्ली स्कार एक्वलिव यू स्कार प्लसकी ली चीरो यू ठर्टी का स्काइब प्लस टू जी कितना है माइनस के टेंट 2 एट चाइक हाँ है तो यहां से इसको कर लो आपको इचा जाएगा जब यहां से गया यह 30 मीटर पर सागे के रहा होगा हुँ है की है इस केस में इसको यूखिया यहां पर जीरु है की नही aid भाई जो टॉप मोश्ट पॉइंट था अब वो इनीशिल की तरह बहेवर करेगा और यह मेरा फाइनल की तरह है और टी को लुकितना है थ्री सेकेंड है तो क्या लगा दो इसके लिए वी को टू यू प्लस ए टी तो वी वी मेरे को पूशा है यू कितना मेरा जीरो है प्लस टी कितना मेरा थ्री तो वी को लुकितना आएगा थ्री थर्टी नीटर पर सेकेंड इन डाउनवर्ड डारेक्शन यस और नो तो हमें यहां से एक चीज तो पता चल गई कि जिस वेलसिटी से हमने उपर की तरफ एका था उसी वेलसिटी से ग्राउंड पर नीचे की तरफ अब शॉर्ट कट अपन लोग यह करने वाले हैं आगे चलके जो नेक्स्ट प्रॉब्लम्स करेंगे कल की क्लास में तो उसमें हम जो ग्राउंड से उपर की तरफ एका है अगर वो लॉट के आएगा उसी लेवल पर तो वही वेलसिटी होगी लेकिन डारेक्शन अपोजेट इस रिलेटी वेलसिटी उसकी बाद क्या बढ़ाता है उसकी बाद क्या देखा था उसकी बाद क्या देखा था नोशन अडर ग्रेविटी ग्रेविटी और फॉर्ट वह में कीटे क्वेश्चन इसमें कोई डाउड किसी को इसमें और क्लियर है सबको येस सुट ठीक है फिर बच्छों मिलते हैं आपसे अब मिलना होगा ट्यूस्डे को ट्यूस्डे को मिलना है ना लास्ट वाली क्लास होती है साड़े आट से क्लास होती उसमें बहुत कमड लोग आते हैं चलो इस क्लास मूलने से क्या फाइद है बस उस टाइम पर बोलुगा क्योंकि छूटता इन लोगों का फालतु मैं आप लोग तो आये ही यह तो तेक्षा बाइबरीवन बाइशा